दोस्तों, हाल ही में चल रहे ISRAEL-PALESTINE Conflict में एक नया मोड़ देखने को मिला है। प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने Israel में एक लॉन्ग वॉर की घोषणा की है और Hamas को भी एलिमिनेट करने का ऑर्डर ऑलरेडी दे चुके हैं। इसके अलावा भी वो लोग काउंटर स्ट्राइक जारी कर रहे हैं। इसके अलावा no electricity, no food, no water और नो फ्यूल का भी जो है लागू कर दिया गया है पैलेस्टीनियंस के लिए। फ़िलहाल अब अभी तक हो चुके इस जो वॉर है इनमें 900 से भी ज़्यादा लोग Israel के मारे जा चुके हैं, 2600 से भी ज़्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं और काउंटर अटैक में 687 पैलेस्टीनियंस, पैलेस्टीनियंस भी मारे जा चुके हैं और 3300 से भी ज़्यादा लोग जो इंजर्ड हो चुके हैं। इसके अलावा भी अभी Hamas ने भी उन लोगों को धमकी दी है कि उनके पास 150 hostages है जिनको उन्होंने बंदी बना के रखा है और उनको मारने की भी धमकी दी जा चुकी है। और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, 10 नेपाली स्टूडेंट्स को अभी तक मार दिया गया है Hamas के द्वारा और 9 से 11 अमेरिकन सिटीजन्स को भी मार दिया गया है Hamas के द्वारा। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो यूरे-, यूक्रेन के प्रेसिडेंट है, उन्होंने भी इस चीज़ को रशिया यूक्रेन के साथ कंपेयर किया है और रशिया को एक टेररिस्ट जो कंट्री है वो बताया है एज Hamas एक टेररिस्ट ग्रुप है। तो फ़िलहाल यही विवाद चल रहा है वहाँ पे। और इसके अलावा भी बहुत सारे तबाही देखने को मिल रही है हम लोगों को। जो Gaza के स्ट्रीट है या फिर Gaza के लोग हैं वो भी बहुत ज़्यादा डिवास्टेटेड हो चुके हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, Gaza जो Israel है उसके एक कॉर्नर में सिचुएटेड एक छोटा सा टेररिस्ट ग्रुप है। इस वजह से यूएस के प्रेसिडेंट जो है जो बाइडन, उन्होंने वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट एयरक्राफ्ट कैरियर है यूएसएस गेराल्ड आर फोर्ड, उसको भी डिस्पैच कर दिया है जो 350 किलोमीटर डिस्टेंस पे है, ताकि Hamas का जो एयर स्ट्राइक है, एयर अटैक है, उनसे बच पाए। इसके अलावा भी उनके सबसे बेहतरीन fighter jet like F thirty two, F twenty five, F sixteen, इनको भी डिप्लॉय किया गया है। और इस चीज़ को सपोर्ट करते हुए इंडिया के अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है वहाँ पे प्रोटेस्ट देखने को मिल चुका है स्टूडेंट्स के द्वारा।
स्टूडेंट्स फ्री, फ्री palestine का नारा लगाते हुए।
कई दिनों से अपना जो ये प्रोटेस्ट ये चला रहे हैं और इसके अलावा भी वो लोग palestine को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। कई लोगों का मानना ये भी है, ये जो वॉर चल रहा है इसमें Israel की ही इनडायरेक्टली या फिर डायरेक्टली जीत होगी और आखिर में palestine को या फिर जो Hamas टेररिस्ट ग्रुप है उनको ही भुगतना पड़ेगा। ऐसी और भी जानकारी के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें। Thank you.